दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, लेफ्ट की हिंसा से झुलसकर निखरी थी ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल में राज बदला लेकिन खूनी खेल नहीं। जी हां दोस्तों, जिस वक्त देश में चुनावी हिंसा की घटना बेहद कम होने लगी है, उस दौर में ही पश्चिम बंगाल का पुराना वक्त चरित्र उसके वर्तमान पर हावी हो जाता है, बस किरदार बदल जाते हैं। आज पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी का राज है और सामने मुकाबले के लिए ताल ठोक रही है बीजेपी। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल को चुनावी और सियासी फिजा जमाने में खूब रंग रहा है। 1960 के दशक में ही सत्ता पर दबदबे के लिए कांग्रेस और लेफ्ट फ्रंट में खूनी खेल तेज हो गई थी। 1977 में कांग्रेस के वर्चस्व को तोड़ करके पश्चिम बंगाल में जब लेफ्ट फ्रंट की राजनीति ज्योति बसु के नेतृत्व में बनी तो फिर कांग्रेस धीरे धीरे सिमटने चली गई। दूसरी तरफ ज्योति बसु ने लेकर के बुद्धदेव भट्टाचार्जी तक लेफ्ट फ्रंट चौंतीस साल तक पश्चिम बंगाल तक राज करने का काबिल हासिल किया। इस नेताओं के राज से ही 1977 से लेकर के 2007 के बीच में पश्चिम बंगाल में करीबन अट्ठाईस हजार राजनीतिक हत्याएं हुई। ममता बनर्जी का भी सियासी संघर्ष कांग्रेस से ही शुरू हुआ, लेकिन ममता बनर्जी ने कांग्रेस छोड़कर के तृणमूल कांग्रेस बना लिया। पश्चिम बंगाल की सड़कों और गलियों में लेफ्ट के खिलाफ किसी ने जी जान से लड़ाई लड़ी तो वो ममता बनर्जी हैं। इक्कीसवीं सदी तक पश्चिम बंगाल लेफ्ट फ्रंट और टीएमसी के संघर्षों से लाल होता रहा है। पश्चिम बंगाल में लेफ्ट राज्य में 2001 में 21 और 2002 में 19, 2003 में 22, 2004 में 15, 2005 में 8 और 2006 में 7 और 2007 में 20 और 2009 में 9 हत्याएं हुई। जी हां दोस्तों, यह राजनीतिक हत्या है, लेकिन ये आंकड़ा अचानक 2009 में बढ़ गई जब राजनीतिक हत्याओं की गिनती 50 तक पहुंच गई तो 2010 में यह संख्या थोड़ी घट करके 38 पर ही सिमट गई। ममता बनर्जी इस सबको मुद्दा बनाती है और 2011 में पश्चिम बंगाल में लाल किले को ध्वस्त कर दिया, लेकिन पश्चिम बंगाल में हिंसा की घटनाएं कम नहीं हुई। 2011 से ही 38 राजनीतिक हत्याएं हुई, 2012 में 22, 2013 में 26, 2014 में 10 और 2015 में 1 और 2016 में एक राजनीतिक हत्या हुई। आंकड़ों के बताएं तो पश्चिम बंगाल में हिंसा की घटनाओं में काफी कमी आई है, लेकिन बीजेपी का आरोप हो रहा है कि पश्चिम बंगाल तो ममता की खूनी राजनीति से लाल हो रहा है। तो इससे साफ हो जाता है कि पश्चिम बंगाल की राजनीति कांग्रेस बनाम लेफ्ट, लेफ्ट बनाम टीएमसी और अब टीएमसी बनाम बीजेपी की लड़ाई तक पहुंच गई है। जी हां दोस्तों, पिछले साल पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव में काफी हिंसा हुई। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है भारतीय रेल से। रेलवे ने की सबसे बड़ी सौगात, अब ट्रेन लेट होने पर वापस होंगे पूरे पैसे। जी हां दोस्तों, भारत में रेलवे यात्रा का सबसे सुगम और सस्ता संसाधन है। रोजाना करीबन एक करोड़ तीस लाख लोग यात्रा के लिए रेलवे का उपयोग करते हैं।
भारतीय रेलवे यात्रियों की सुविधा को और बेहतर बनाने के लिए नए नियमों में बदलाव के साथ साथ कई नई सर्विसेज भी लॉन्च करती रहती है। रेलवे ने टिकट बुकिंग और पीएनआर संबंधित नियमों में परिवर्तन किए हैं। नए नियम से कनेक्टिंग यात्री के दौरान ट्रेन लेट होने पर यात्रियों को टिकट से पूरे पैसे वापस दिए जाएंगे। नए नियम के मुताबिक अब ट्रेन छूटने पर आपको पैसे का रिफंड आसानी से मिल जाएगा। यानी किसी यात्रा में यात्री के लिए कनेक्टिंग ट्रेन की टिकट ली हो और वह ट्रेन छूट जाती हो तो उसका पूरा पैसा वापस मिलेगा, लेकिन इसका लाभ तब मिलेगा जब पहली ट्रेन निर्धारित समय से देरी से स्टेशन पहुंची हो और इस वजह से यात्री की दूसरी ट्रेन छूट जाती हो। रेलवे ने 1 अप्रैल से पीएनआर संबंधी नए नियम लागू में बदलाव किए थे। जी हां दोस्तों, रेलवे की ओर से जारी की गई नोटिफिकेशन के मुताबिक अब यात्रियों के दो पीएनआर एक यात्रा के दौरान साथ में ही लिंक करा सकते हैं। अब यात्रियों को आईआरसीटीसी ई टिकट और पीएनआर काउंटर टिकट दोनों एक साथ दिए जाएंगे। अब तक दो पीएनआर एक साथ लिंक नहीं होने से ट्रेन छूटने पर यात्रियों को रिफंड नहीं मिल पाता था। इस नए नियम के मुताबिक अगर दो टिकट एक साथ लिंक होते हैं तो एक ट्रेन से लेट होने और दूसरी ट्रेन में छूट जाने पर केवल पहले ट्रेन के पैसे कटेंगे और दूसरे टिकट का पूरा पैसा रिटर्न होगा, बशर्ते उनको अपने दोनों टिकट पूरी और सही जानकारी देनी होगी। इसके अलावा पहले टिकट का गंतव्य स्टेशन और दूसरे टिकट के यात्रा शुरू होने का स्टेशन एक ही होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, उत्तर कोरिया में खाने पीने की हुई कमी, संयुक्त राष्ट्र ने की मदद की अपील। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान के बाद अब उत्तर कोरिया की आवाम पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। खबर है कि उत्तर कोरिया में खाने पीने की चीजों में भारी कमी महसूस की जा रही है। उत्तर कोरिया में लगातार लोग खाने की कमी से जूझ रहे हैं। लगातार खबर आ रही है कि उत्तर कोरिया की स्थिति को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम में दुनिया भर के उत्तर कोरिया के मदद करने की अपील की है। संयुक्त राष्ट्र खाद्य विकास कार्यक्रम के प्रमुख डेविस बिस्ले ने कहा है कि उत्तर कोरिया के हालत इन दिनों ठीक नहीं है। एक रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर कोरिया में एक करोड़ लोग, जो पूरी जनसंख्या का 40 प्रतिशत है, लगातार खाने की कमी के सामना से प्रभावित हो रहे हैं। उत्तर कोरिया के महत्वपूर्ण खाद्य स्थिति पर बिस्ले ने सोल के दक्षिण कोरिया के एकीकरण मंत्री किम नेउल चुल से कहा है कि गर्मियों के कारण देश भर में फसलें पूरी तरीके से खराब हो चुकी है। मंत्री ने कहा है कि हम लगातार हालत पर नजर बनाए हुए हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि जल्दी ही इस मामले में कोई ना कोई हल जरूर निकलेगा। दक्षिण कोरियाई सरकार ने पिछले हफ्ते कहा था कि वह खाद्य सामग्री अपने पड़ोसी देश को मुहैया कराएगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है वर्ल्ड कप 2019 इंग्लैंड में ये मैदान है भारत के लिए सोने पे सुहागा, जहां से भारत हमेशा जीतता आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, विश्व कप के प्रबल दावेदार में शामिल भारत ब्रिटेन में 30 मई से शुरू होने वाले क्रिकेट महाकुंभ के लीग चरण के 9 मैच 6 मैदानों पर खेला जाएगा, जिसमें से बर्मिंघम का एजबेस्टन भी शामिल है, जहां इसका शानदार रिकॉर्ड रहा है। भारत के एजबेस्टन में अब तक दस एक दिवसीय मैच खेले गए हैं, जिसमें से सात उनकी जीत हुई है और केवल तीन हार हुई है। उसमें से 2013 में जहां लगातार पांच मैच जीते, जिसमें से पाकिस्तान के खिलाफ आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2013 और 2017 में आठ विकेट और 124 रन की दो बार जीत भी मिली थी। लेकिन एजबेस्टन में भारत का मुकाबला अपने इस चीर प्रतिद्वंदी से नहीं है, बल्कि मेजबान इंग्लैंड जो कि 30 जून को होने वाला है और बांग्लादेश जो कि 2 जुलाई को होगा उससे है। इंग्लैंड के खिलाफ भारत के चार मैच खेले हैं, जिसमें से तीन में से उसकी जीत हुई है। बांग्लादेश को भी भारत ने 2017 में इस मैदान पर 9 विकेट से करारी मात दी थी। भारत अपने चीर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान से 16 जून को ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर में होगा, जहां उसने 2007 के बाद कोई भी वनडे नहीं खेला है। इस मैदान पर भारत ने आठ मैचों में से तीन मैच जीत दर्ज की है और पांच मैच हारी है। भारत ने हालांकि विश्व कप 1999 में पाकिस्तान को इस मैदान पर सैंतालीस रन से पराजित किया था। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, लोकसभा चुनाव 2019 विशेष राज्य के मुद्दे पर नीतीश कुमार फिर छोड़ेंगे भाजपा का साथ। जी हाँ दोस्तों, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने के मुद्दे पर नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड का स्टैंड पिछले पांच वर्षों में कुछ इस तरीके से बदल गया। इस दौरान बिहार की सत्ता पर नीतीश कुमार ही कब्जियाते रहे। हालांकि केंद्र में सरकार बदली और राज्य में भी उनकी सरकार के सहयोगी भी बदले। संयोग यह भी रहा कि जब भी जदयू विशेष राज्य के मुद्दे पर आक्रामक हुई है तो केंद्र और राज्य में अलग अलग गठबंधन की सरकारें रहीं और जब दोनों जगहों पर एनडीए की सरकार बनी तो पार्टी ने इस मुद्दे पर चुप्पी साध ली। अब लोकसभा चुनाव के छह चरण बीत जाने के बाद पार्टी ने एक बार फिर से राज्य को विशेष राज्य दर्जा देने का राग अपनाने लगा है। जदयू के महासचिव और प्रवक्ता केसी त्यागी ने इस बार बिहार के साथ साथ उड़ीसा और आंध्र प्रदेश को भी विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग कही है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि साल 2000 में बिहार के विभाजन के बाद राज्य के से प्राकृतिक संसाधनों के भंडार और उद्योग छीने गए हैं। राज्य का विकास जैसा होना चाहिए था वैसा अभी नहीं हुआ है। अब समय आ गया है कि केंद्रीय वित्त आयोग इस मुद्दे पर फिर से विचार करे। फिलहाल केंद्र और राज्य में समान गठबंधन की सरकार है और लोकसभा चुनाव चल रहे हैं। ऐसे में जदयू के इस बयान से राजनीतिक गलियारों में हलचल मच गई है। तरह तरह के कवायद किए जा रहे हैं। 19 मई को अंतिम चुनाव के बिहार की आठ सीटों पर मतदान होने हैं और नीतीश कुमार विरोधियों का कहना है कि वो एक बार फिर से पलटी मारने की तैयारी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, जब पंजाबी में बोली प्रियंका गांधी, मेरा घरवाला पंजाबी, हर मुसीबत का सामना ओहन दे, मुस्कुरा दे किए कीता। जी हाँ दोस्तों, पंजाब में भटिंडा में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने प्रधानमंत्री मोदी पर जमकर के हमला बोला। उस उन्होंने कहा है कि मैं यहाँ बहुत खुश हूँ, मेरे पति पंजाबी हैं, वे खुशी के साथ कठिनाइयों का सामना करते हैं। मैं पंजाब के लोगों और उनकी धरती को सलाम करती हूँ। पंजाब लोग हर मुसीबत का सामना डट करके करते हैं और हमेशा खुश रहते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी के बादल वाली टिप्पणी पर सीधा निशाना साधते हुए प्रियंका गांधी ने कहा है कि मोदी का सच अब लोगों के रडार पर है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि पाकिस्तान के बालाकोट में भारतीय वायुसेना के हमले के दौरान खराब मौसम के कारण आसमान में बदलाव होने की वजह से भारतीय विमानों को पाकिस्तान के रडार से बचने में मदद मिली। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि उन्होंने ही रक्षा विशेषज्ञों को सलाह दी थी। खराब मौसम के बावजूद वे हमले का दिन नहीं टाले, क्योंकि बादल घिरे होने की वजह से भारतीय विमानों को पाकिस्तान के रडार से बचने से मदद मिलेगी। प्रधानमंत्री मोदी के इस बयान में प्रियंका गांधी ने कहा है कि मोदी केवल प्रचार प्रसार के लिए आते हैं, बड़े-बड़े वादे करते हैं और दिखाते हैं कि पिछले सत्तर साल में कोई विकास नहीं हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने दो करोड़ नौकरियां देने का वादा नहीं निभाया। पिछले पांच वर्ष में बारह हजार किसानों ने खुदकुशी कर ली, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी किसानों की अनदेखी कर रहे हैं। प्रियंका गांधी ने कहा है कि मौजूदा लोकसभा चुनाव तंत्र और देश बचाने का चुनाव है। साल 2015 में सिखों के धार्मिक ग्रंथों में बेअदबी से मामले लेकर के प्रियंका गांधी ने पंजाब में पिछली शिरोमणि अकाली दल भाजपा सरकार पर हमला बोला और दावा किया कि यह राजनीति लाभ के लिए कराया गया था।